नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत चीन तनाव के बीच तीसरी बार होगी लेफ्टिनेंट जनरल स्तर की वार्ता। भारत और चीन की सेनाओं के बीच मंगलवार को लेफ्टिनेंट जनरल स्तर की एक और दौर की वार्ता होगी ताकि पूर्वी लद्दाख में तनाव को कम किया जा सके और संवेदनशील क्षेत्र से सेनाओं को पीछे करने के तौर तरीके को अंतिम रूप दिया जा सके। सूत्रों ने कहा कि लेफ्टिनेंट जनरल स्तर की तीसरी वार्ता होगी और यह चुशुल सेक्टर में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर भारतीय जमीन पर होगी। आपको बता दें कि पहली दो बैठक मोल्दो में एलएसी पर चीन की जमीन पर हुई थी। दूसरी दौर की वार्ता में 22 जून को दोनों पक्षों के बीच पूर्वी लद्दाख में तनाव वाले स्थानों पर पीछे हटने के लिए परस्पर सहमति बनी थी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार रांची और आसपास के इलाके में तीन दिन तक सामान्य बारिश होगी। इस दौरान आसपास में बादल छाए रहेंगे। मौसम विभाग के अनुसार दिन में एक या दो बार गरज के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। मौसम विभाग के अनुसार अभी मानसून की बारिश हो रही है। इस दौरान अधिकतम तापमान में क्रमशः तीन से चार डिग्री की बढ़ोतरी हो सकेगी। इधर बीते दिन वज्रपात से अलग अलग क्षेत्रों में दो की मौत और आठ लोग घायल हो चुके। सरकारी शिक्षा व्यवस्था पर सीधे करें ईमेल, होगी कार्रवाई। झारखंड में सरकारी शिक्षा व्यवस्था में कई खामियां हैं। शिक्षा विभाग कमियों को दूर करने की भरपूर कोशिश करती है, लेकिन व्यवस्था कई चैनलों में बटी होती है, जिससे कई बार पूरी जानकारी विभाग को नहीं होती है और लोग परेशान रहते हैं। अभिभावक को यह समझ नहीं आता कि वह शिकायत कहाँ और कैसे करे। ऐसी समस्याओं के निराकरण के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग सकारात्मक कदम उठाते हुए ईमेल से शिकायत या समस्या प्राप्त करने का समाधान करेगा। झारखंड में आज छप्पन नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से चौदह, देवघर एक, धनबाद पंद्रह, पूर्वी सिंहभूम चौदह, गढ़वा दो, हजारीबाग एक, कोडरमा एक, लोहरदगा दो, साहिबगंज एक, सरायकेला दो और सिमडेगा तीन और देवघर से एक है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या चौबीस सौ बयालीस हो गई, जबकि अठारह सौ उनचास लोग स्वस्थ हुए, पंद्रह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पाँच लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस है, जबकि तीन लाख पैंतीस हज़ार दो सौ इकहत्तर लोग स्वस्थ हुए और सोलह हज़ार नौ सौ चार की मृत्यु हो गई। भारत में आज नए केस अठारह हज़ार तीन सौ उनचालीस मिले, जबकि तेरह हज़ार चार सौ संतानवे लोग स्वस्थ हुए और चार सौ सत्रह की मृत्यु हो गई। झारखंड में चौदहवीं और पंद्रहवीं मौत, हजारीबाग गिरिडीह निवासी। झारखंड में पहली बार एक दिन में दो लोग की संक्रमण से मौत हुई है। झारखंड में चौदहवीं मौत गिरिडीह के बगोदर की रहने वाली 24 साल की विवाहित महिला है। जानकारी के अनुसार महिला हृदय रोग से पीड़ित थी। 27 जून को रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद भर्ती कराया गया था, जहां सोमवार को सुबह उसकी मौत हो गई। झारखंड में पंद्रहवीं मौत हजारीबाग निवासी की हुई है। बता दें कि सोमवार को बावन लोग स्वस्थ भी हुए हैं।
सात लाख अवैध मकानों को वैध करेगी हेमंत सरकार। हेमंत सरकार झारखंड के शहरों में लगभग सात लाख अवैध मकानों को वैध करने के लिए नई नीति लाने की तैयारी कर रही है। नगर विकास विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार कर लिया है। इसके प्रावधान तय करने के लिए भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों की अध्यक्षता में हाई पावर कमेटी गठित करने की योजना है। हाई पावर कमेटी इससे जुड़ी सभी पहलुओं को ध्यान में रखने के बाद नए सिरे से अवैध मकानों को नियमित करने के नियम तय करेंगे। आपको बता दें कि हेमंत सरकार की प्रस्ताव नीति में काफ़ी रियायत देकर अधिक से अधिक लोगों को फायदा पहुंचाने की तैयारी की जा रही है। 30 जून को हुल दिवस, रामेश्वर उरांव। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और मंत्री रामेश्वर उरांव की अध्यक्षता में 30 जून को संथाल हुल दिवस मनाने को लेकर पार्टी द्वारा गठित आयोजन समिति की बैठक सोमवार को पार्टी कार्यालय में हुई। आयोजन समिति के संयोजक अनादि ब्रह्मा और अन्य सदस्यों तथा पार्टी नेताओं की उपस्थिति में हुई बैठक में अमर शहीद सिद्धू कान्हू चांद भैरव की स्मृति में 30 जून को विद्रोह करने वाले आदिवासियों की शहादत को याद करते हुए हुल दिवस पर कई कार्यक्रम आयोजन करने का निर्णय लिया गया। शिक्षा विभाग में लिपिक का होगा तबादला। झारखंड सरकार के स्कूली शिक्षा एवं सशक्तता विभाग के अंतर्गत आने वाले माध्यमिक शिक्षा निदेशक कार्यालय की ओर से राज्य के सभी प्रमंडल के क्षेत्रीय उप शिक्षा निदेशक को लिपिक के तबादले का निर्देश दिया गया है। निदेशक जटाशंकर चौधरी की ओर से सभी आरडीडीई से कहा गया है कि वह तत्काल शिक्षा में तीन वर्ष अथवा उससे अधिक समय से जमे लिपिक का तबादला करे। विभागीय निर्देश को लेकर रांची सहित राज्य के सभी जिलों के आरडीडीई की ओर से इसकी प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है। Palamu में पाँच जोन में विद्यालय की सूची तैयार। डीसी उपायुक्त डॉक्टर शंतनु कुमार अग्रहरी की अध्यक्षता में सोमवार को शिक्षा विभाग की बैठक आयोजन हुई। बैठक में जिले में मौजूद सरकारी स्कूलों को जोन वाइज बांटने को लेकर समीक्षा की गई। प्राथमिक, मध्य और हाई स्कूलों के शिक्षकों का जिला स्तर पर तबादला किया जाना है। यह तबादला जोन वार किया जाना है, जिसमें zone one, two, three, four और फाइव किए जाएंगे। भारत में उनसठ चीनी ऐप बंद, मुख्यमंत्री ने कहा पहले ही उठाने थे कदम। सोमवार को एक साथ उनसठ चीनी ऐप बंद करने पर झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि केंद्र को और ऐसे सख्त कदम पहले ही उठाने चाहिए थे। सोमवार को राजधानी रांची में मीडिया से बातचीत के क्रम में Hemant Soren ने कहा कि मुझे लगता है कि केंद्र सरकार ने यह कदम उठाने में देर कर दी है। सरकारी स्कूलों को सैनिटाइज के लिए मिलेंगे एक हज़ार रुपये। झारखंड में पठन पाठन शुरू होने से पहले स्कूलों को सैनिटाइज करना है, जिसका खर्च केंद्र सरकार देगी। इसके लिए विद्यालयों को एक एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे। इसके लिए साठ प्रतिशत राशि केंद्र व चालीस प्रतिशत राशि राज्य सरकार देगी। मालूम हो कि राज्य में लगभग पैंतीस हजार सरकारी विद्यालय हैं। इनमें से पंद्रह सौ विद्यालय में क्वारंटाइन सेंटर चल रहा है।
छठी जेपीएससी नियुक्ति पर सीएम हेमंत की स्वीकृति। झारखंड लोक सेवा आयोग की छठी जेपीएससी से अनुशंसित अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर सीएम Hemant Soren की स्वीकृति मिल गई है। अब विभिन्न सेवाओं के लिए तीन सौ छब्बीस अभ्यर्थियों को शीघ्र नियुक्ति पत्र मिलेगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा छठी संयुक्त असैनिक सिविल सेवा परीक्षा 2016 में सफल अभ्यर्थियों को नियुक्ति के अनुसूचक के आलोक में नियुक्ति पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। एक जुलाई से बिजली बत्ती गुल, सरकार ने मांगी मोहलत। एक बार फिर झारखंड की बिजली बत्ती गुल होने वाली है। विद्युत आपूर्ति करने वाली सेवा प्रदाता company Damodar valley corporation DVC ने सरकार से बकाया मांगकर फिर से परेशानी बढ़ा दी है। एक जुलाई से पावर कट की चेतावनी के बीच अब सरकार ने डीवीसी से 10 दिन की मोहलत मांगी है। झारखंड बिजली वितरण निगम ने सोमवार को डीवीसी से 10 दिन की मोहलत मांगी है। बकाया चुकाने को मोहलत मांगने जाने के पीछे सबसे बड़ी वजह है कि डीवीसी का सरकार पर 4000 करोड़ बकाया है। झारखंड में कोर्ट फीस अब ऑनलाइन जमा होंगे। राज्य की अदालतों में कोर्ट फीस भी अब ऑनलाइन जमा किए जा सकेंगे। ऑनलाइन जुडिशियल स्टाम्प की सुविधा झारखंड में भी शुरू हो गई है। नॉन जुडिशियल स्टाम्प भी पहले से ही ऑनलाइन उपलब्ध था। यह सुविधा शुरू होने से वकीलों और मुवक्किलों की राहत मिलेगी। जुडिशियल स्टाम्प उपलब्ध नहीं रहने पर वकीलों और मुवक्किलों को काफ़ी परेशानी होती थी, जो स्टाम्प नहीं रहने से याचिका दर्ज नहीं हो पाते थे। गुमला में डेंगू और चिकुनगुनिया पर चलेगा विशेष अभियान। महिला आरोग्य समिति की बैठक शहरी स्वास्थ्य उपकेंद्र इस्लामपुर में हुई। अध्यक्षता सहिया सैया खातून ने की। इस बैठक में डेंगू और चिकुनगुनिया जैसे रोगों पर चर्चा की गई तथा बताया गया कि डेंगू और चिकुनगुनिया संक्रमित मादा एडिज मच्छर के काटने से होता है। डेंगू व चिकुनगुनिया के लक्षण की विस्तृत पूर्ण जानकारी भी दी गई। Unlock 2.0 की गाइडलाइन जारी। केंद्र सरकार ने संक्रमण की महामारी से जूझते देश को राहत देने और आर्थिक गतिविधि को पटरी पर लाने के लिए सोमवार को Unlock 2.0 गाइडलाइन जारी किया है। हालाँकि केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से जारी इस आदेश का झारखंड में बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं दिखेगा। इससे पहले मुख्यमंत्री Hemant Soren ने झारखंड में 31 जुलाई तक लॉकडाउन बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। बाबा मंदिर का निरीक्षण करने पहुँचे देवघर एसडीओ। देवघर एसडीओ सह मंदिर प्रभारी विशाल सागर सोमवार को बाबा मंदिर में चल रहे रिपेयरिंग कार्यों का निरीक्षण करने मंदिर परिसर पहुँचे। मंदिर पहुँचने पर उन्होंने प्रशासनिक भवन से लेकर उमा मंडप, संस्कार भवन, फुट ओवरब्रिज आदि का निरीक्षण किया। गुमला में प्रवासियों को रोजगार के लिए 25 योजनाएँ बनी। गुमला उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में सोमवार को जिला स्तरीय गरीब कल्याण रोजगार अभियान समिति की महत्वपूर्ण बैठक हुई। उपायुक्त के कार्यालय में आयोजित बैठक में मुख्य रूप से ग्रामीण विकास विभाग, वन प्रमंडल, कृषि विभाग, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग, पथ निर्माण इत्यादि कार्यों से प्रवासी मजदूरों को जोड़कर रोजगार मुहैया कराने पर विचार विमर्श किया गया। बैठक में उपायुक्त ने बताया कि गरीब कल्याण रोजगार अभियान के तहत श्रमिक, खासकर प्रवासी श्रमिकों को रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए जिला में कुल पच्चीस योजनाएँ चलाई जाएगी।
जामताड़ा से पांच साइबर अपराधी गिरफ्तार। जामताड़ा साइबर थाना पुलिस ने रायपुर थाना पुलिस के सहयोग से रविवार की रात मोहनपुर गांव में छापेमारी कर पांच साइबर अपराधी को गिरफ्तार किया है। पुलिस इस मामले को ईडी को भेजने की तैयारी कर रही है। इस बात का खुलासा सोमवार को एसपी अंशुमन कुमार ने प्रेस वार्ता के दौरान दी। संक्रमण की जांच अब चौबीस सौ रुपये में होगी। झारखंड में संक्रमण के बढ़ते मामले को देखते हुए हेमंत सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। प्रदेश के प्राइवेट लैब में संक्रमण की जांच अब पहले के मुकाबले काफ़ी सस्ती हो गई है। राज्य सरकार ने प्राइवेट लैब में जांच की दर घटाकर आधी कर दी है। चौबीस सौ रुपये प्रति सैंपल की दर से तय कर दी गई है। पहले आपको बता दें कि संक्रमण की जांच के लिए संदिग्ध को पैंतालीस सौ रुपये लिए जा रहे थे। लोहरदगा में प्रवासियों को गांव में उपलब्ध कराया जा रहा है काम। महामारी फैलने के बाद देश के विभिन्न राज्यों से बड़ी संख्या में प्रवासी अपने अपने गांव पहुंचे हैं। जिला प्रशासन उन प्रवासियों को उनके गांव में ही काम उपलब्ध कराने के लिए लगातार प्रयासरत है। प्रशासन द्वारा प्रवासी मजदूरों को विभिन्न योजनाओं के तहत काम भी उपलब्ध कराया जा रहा है। इधर प्रशासन जिले में आए प्रवासी मजदूरों से कुशल मजदूरों को भी चिन्हित कर रहा है, जिसकी कुशलता के अनुसार काम उपलब्ध कराया जाएगा। निजी स्कूल फीस मामला, त्राहिमाम संदेश भेजेगा अभिभावक संघ। झारखंड अभिभावक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय की अध्यक्षता में पदाधिकारियों एवं जिला अध्यक्षों की बैठक हुई। बैठक में सरकार द्वारा निकाले गए आदेश की समीक्षा, ऑनलाइन क्लास, स्कूल खुलने आदि पर चर्चा की गई। फीस माफी को लेकर तीन जुलाई को सभी जिले में एक दिवसीय कार्यक्रम के माध्यम से राज्य एवं केंद्र सरकार को त्राहिमाम संदेश भेजा जाएगा। सूचना आयुक्तों के पदों को तत्काल भरा जाए, बाबूलाल मरांडी। झारखंड में भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य में सूचना आयुक्त के पद पड़े मुख्य सूचना आयुक्त और सूचना आयुक्त के पद रिक्त को जल्द भरा जाए। मरांडी ने सोमवार को मुख्यमंत्री को लिखे पत्र में कहा है कि सूचना आयुक्तों का यह आयोग आज खुद अप्रभावी हो चुका है। वर्तमान में आयोग में सूचना आयुक्त और मुख्य सूचना आयुक्त पद पूरी तरह रिक्त हैं। मुख्यमंत्री राहत कोष में मिला तेरह लाख पैंसठ हजार रुपये। झारखंड मंत्रालय में मुख्यमंत्री Hemant Soren को मुख्यमंत्री राहत कोष के लिए जेल प्रशासन के अधिकारियों और कर्मचारियों की ओर से तेरह लाख पैंसठ हजार रुपये का चेक प्रदान किया गया। राज्य के सभी उनतीस जेलों के कारापाल और कारा अधीक्षक के अलावा कारा मुख्यालय के पदाधिकारियों और कर्मियों ने राशि जमा कर मुख्यमंत्री राहत कोष के लिए दी है। झारखंड में पचास इंजीनियरों का तबादला। झारखंड में बड़े पैमाने पर इंजीनियरों का तबादला किया गया है। मुख्यमंत्री Hemant Soren की सरकार ने सोमवार को भवन निर्माण विभाग के पचास अभियंताओं का तबादला कर दिया है। इस बारे में आदेश जारी कर दिए गए हैं। सभी इंजीनियरों को नौ पदस्थापित स्थान पर जल्द से जल्द रिपोर्ट करने को कहा गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही अपने दोस्तों के फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर अवश्य करें ताकि Jharkhandi News का विस्तार हो सके और पूरे झारखंड में आपके साथियों तक खबर पहुंच सके। वीडियो को एक लाइक अवश्य करें तथा कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें।